सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। हम विंशोत्तरी महादशा में अंतर्दशा पर बात कर रहे थे और पूर्व व्याख्यान में मैंने आपके सामने अंतर्दशा क्यों आवश्यक है इस विषय पर चर्चा की थी। तो अंतर्दशा किस प्रकार से सिद्ध की जाती है, उसका साधन किस प्रकार से होता है, तो आज हम अपनी चर्चा इसी पर करेंगे। तो इस पर मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि बृहत पराशर होरा शास्त्र मूल इस ग्रंथ को लेकर ही, क्योंकि ये ही आदि ग्रंथ है हमारा जो प्रामाणिक ग्रंथ है पराशर ऋषि का होरा शास्त्र। तो उसमें अंतर्दशा साधन के लिए जो विधि दी गई है वो आपके सामने है और वो श्लोक इस प्रकार से है। दशाद दशात दशा आहता कार्या दशभिर भागम आहरेत। दशाद दशाहता कार्या दशभिर भागम आहरेत लब्धम मासस्तथा शेषम त्रिंशग्नम च दिनानि च। तो किस प्रकार से अंतर्दशा प्राप्त होती है हमें? तो कहा दशाद दशाहता, अर्थात दशा वर्षों से दशा वर्षों को गुणा कर दीजिए और उससे क्या होगा, जो लब्धि हमें प्राप्त होगी। तो जो लब्धि प्राप्त होगी उसको दशभिर भागम आहरेत, तो उसको दस से हम भाग करेंगे। तो जो हमें प्राप्त होगा मास और मास प्राप्त होगा, महीना मास महीना प्राप्त होगा, और उसके बाद जो शेष बचेगा उसको हम तीस से यदि भाग देंगे तो त्रिंशत से तीस से भाग देंगे, तीस से गुणा करेंगे, त्रिशग्नम गुणा करेंगे, तो हमारे पास जो प्राप्त होगा उसको दस से पुनः भाग देंगे तो हमें दिन आदि प्राप्त होंगे। दिन आदि कहने का तात्पर्य है कि दिन के बाद यदि घटी भी हैं तो घटी भी हमें प्राप्त हो जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे अंतर्दशा निकालने के लिए हमें सबसे पहले क्या करना है कि हमें जिस ग्रह की अंतर्दशा निकालनी है उस ग्रह के जितने भी वर्ष होते हैं जो हम पूर्व में बात कर चुके हैं, तो उन वर्षों को उन्हीं के वर्षों से हम गुणा कर देते हैं। यहाँ उन्हीं के वर्ष से तात्पर्य संभवतः समझ में ना आए तो मैं पुनः बताती हूँ कि जो जिसकी दशा में जिस ग्रह की अंतर्दशा निकालनी है, उस ग्रह की दशा वर्ष के साथ जिसकी दशा वर्ष निकालना है, अंतर्दशा वर्ष, उसके साथ गुणा करने हैं। और फिर गुणा करने पर जो हमें प्राप्त हुआ तो दशा वर्ष गुणा दशा वर्ष। तो यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि एक ही दशा वर्ष को दो बार गुणा नहीं करना है। एक तो जिसकी दशा चल रही है उसके दशा वर्ष जो है, दूसरा जिसके अंतर्दशा हमने निकालनी है जिस ग्रह की, उसके जो दशा वर्ष हैं उनको परस्पर गुणा करना है। मैं अभी उदाहरण से भी आपके सामने स्पष्ट करूंगी। उस गुणा करने से जो गुणनफल प्राप्त होता है, लब्धि प्राप्त होती है, उसको 10 से भाग करना है हमें। और यदि 10 से भाग करने पर वो जो है मास हमारे पास जो प्राप्त होते हैं वो 12 से अधिक हैं, तो 12 मास तो एक वर्ष हो जाता है, तो वो हम 12 मास से वो जितने भी अधिक होते हैं उसे हम वर्ष में परिवर्तित कर लेते हैं और शेष फिर वो मास रह जाते हैं। तो ये एक अलग बात है। फिर जो हमारे पास गुणा कर, जो 10 से भाग किया लब्धि को, उससे जो हमारे पास शेष बचा उसको 30 से गुणा करेंगे, 30 से गुणा किया और फिर 10 से जब भाग किया पुनः तो हमें दिन आदि प्राप्त होते हैं। तो देखिए ये जो हमें सूत्र प्राप्त हुआ है ये पराशर होरा शास्त्र के अनुसार प्राप्त हुआ है। लेकिन यदि हमें इसको हम बहुत सरल तरीके से देखें तो इसका सरल तरीका यही है कि दशा दशा वर्ष को जब हम गुणा करते हैं तो जो हमें लब्धि प्राप्त होती है उस लब्धि का जो दायां जो है दायां भाग, उसको हम 3 से यदि गुणा कर देते हैं तो हमें दिन प्राप्त हो जाते हैं। ये प्रक्रिया पराशर मुनि ने बताई है, परंतु इसको सरल करके अन्य आचार्यों ने जो स्पष्ट किया है वो भी मैं आपके सामने उसको भी बताना चाहूंगी कि दशा दशा वर्ष को जब गुणा करते हैं और जब उसकी लब्धि प्राप्त होती है और जो दाईं तरफ की संख्या है उसमें 3 यदि गुणा कर देते हैं तो जो प्राप्त होगा वो दिन होंगे, और जो बाईं जो है हमारा बाईं तरफ होगा वो क्या होगा, वो हमारा मास हो जाएगा। तो ये भी एक सरल तरीका है जो है हमारा अंतर्दशा प्राप्त करने का। तो मैं इसी दशा, इसी उदाहरण, इसी विधि का उदाहरण आपके सामने प्रस्तुत करूंगी जो पराशर मुनि ने हमारे सामने रखा है। तो देखिए उदाहरण है, मान लीजिए सूर्य की दशा है बालक के जन्म के समय, और सूर्य की दशा में हमने सूर्य की, की अंतर्दशा निकालनी है। जैसा कि आ, ये ध्यान रखने की बात है कि जब बच्चे का जन्म हुआ और सूर्य की दशा चल रही है तो पहली जो अंतर्दशा है उसकी वो भी सूर्य की ही आएगी।
तो हमें सबसे पहले सूर्य की ही अंतर्दशा निकालनी होगी। तो सूर्य की दशा में सूर्य की अंतर्दशा, तो सूर्य के बाद अन्य की भी निकालेंगे। तो सूर्य की दशा में सूर्य की अंतर्दशा निकालने के लिए तो हमें सूर्य की दशा का मान क्या है, छह वर्ष। क्योंकि हमें सूर्य की ही अंतर्दशा निकालनी है तो फिर छह वर्ष। तो छह को छह से जब हम गुणा करते हैं तो ये कितनी आ जाती संख्या, छत्तीस वर्ष। और जैसा कि बताया कि गुणनफल जब प्राप्त होता है तो उसको दस से यदि हम भाग करते हैं तो तीन प्राप्त होता है फल, और तीन मतलब तीन मास, और जो शेष बचा छह, तो छह को फिर हम पुनः तीस से जब गुणा करते हैं तो हमारे पास एक सौ अस्सी दिन बचा, और एक सौ अस्सी दिन को फिर दस से भाग देते हैं, एक सौ अस्सी शेष रहा, और उसको जब हम दस से भाग देते हैं तो हमारे पास अठारह दिन। तो यहाँ देखिए सूर्य की दशा में सूर्य की अंतर्दशा कितनी रहेगी, तो वो तीन महीने अठारह दिन तक सूर्य में सूर्य की अंतर्दशा रहेगी। तो इसी को जो मैंने दूसरी विधि से आपके सामने स्पष्ट किया था, तो देखिए छत्तीस जब हमें प्राप्त हुआ तो जो दाहिनी है संख्या छह, उसको तीन से गुणा किया तो अठारह प्राप्त होता है, तो अठारह दिन और तीन को हम उसी तीन मास कहकर, तो तीन मास अठारह दिन हमें इससे भी प्राप्त हो जाते हैं, इस सरल विधि से भी। तो इस प्रकार से बालक के जन्म के समय यदि सूर्य की दशा है तो सबसे पहली उसकी अंतर्दशा सूर्य की आएगी, और वो आए उसको क्या मिलेगी, तीन मास अठारह दिन। तो अब देखिए सूर्य की मैंने अभी बताया कि एक ग्रह की दशा में सभी ग्रहों की अंतर्दशा प्राप्त होगी। तो सूर्य की तो हमें तीन महीने अठारह दिन आरंभ में जन्म के समय अंतर्दशा प्राप्त होगी, पर उसके बाद किसकी अंतर्दशा प्रारंभ होगी, तो वो किसकी होगी, चंद्र की। सूर्य के बाद चंद्र आता है। तो यदि हमें अब सेकंड दूसरी जो दशा है सूर्य की दशा में अंतर्दशा दूसरी चंद्र की यदि निकालनी है तो वो सूर्य में चंद्र की अंतर्दशा छह वर्ष सूर्य की दशा और दस वर्ष चंद्र की होती है। तो जब हम इनको गुणा कर देते हैं आपस में तो हमें क्या प्राप्त होता है, साठ वर्ष। तो साठ वर्ष को अब इसमें हमने मास और दिन बनाए तो छह मास है और दिन में जीरो होने के कारण यहाँ पे शून्य है तो कोई भी नहीं है। तो इसका मतलब है कि सूर्य की दशा में चंद्रमा की जो अंतर्दशा है वो छह मास तक रहेगी।
इसी प्रकार से हम सूर्य में मंगल की भी निकालते हैं। सात वर्ष है तो सात से गुणा करते हैं सूर्य की दशा। ये ध्यान रखना है कि जिस ग्रह की अंतरदशा निकाल रहे हैं, जिस ग्रह की दशा में अंतरदशाएं निकाल रहे हैं, वहां उस ग्रह की दशा से ही जिनकी अंतरदशा निकाल रहे हो उससे गुणा करेंगे। तो यहाँ अब हमने सूर्य में मंगल की अंतरदशा निकालनी है, तो हमें सूर्य की दशा और मंगल की दशा, महादशा दोनों को गुणा करना है और गुणनफल को दस से भाग दिया तो चार मास, शेष को तीस से गुणा करके दस से भाग दिया तो छह दिन हमारे पास प्राप्त होता है। तो इस प्रकार से सूर्य में मंगल की दशा जो है वो कितनी है हमारे पास, चार मास और छह दिन। तो इसी तरह से देखिए क्रम से हमें चलते जाना है। सूर्य में सूर्य की, सूर्य में चंद्र चंद्र की, सूर्य में मंगल की, इसी तरह सूर्य में राहु की दशा इसी विधि से करने पर हमें क्या प्राप्त होता है, वो हमें प्राप्त होता है जो है आ, मास प्राप्त होते हैं दस और उसके बाद जो दिन प्राप्त होते हैं। तो इसी प्रकार सूर्य में गुरु की दशा यदि हमें प्राप्त करनी है तो सोलह वर्ष से गुणा करेंगे, तो सोलह वर्ष से गुणा करने के बाद छियानवे आएगा, दस से भाग दीजिए और उसके बाद मास और फिर आपको जो है दिन प्राप्त होंगे। इसी प्रकार से इसको भी हम तालिका के द्वारा स्पष्ट करेंगे, क्योंकि जब हम जन्म कुंडली जो है बनाते हैं किसी बालक की, तो उसकी विंशोत्तरी दशा और अंतरदशा का भी हम चार्ट या हम तालिका जो है वो हमें बनानी पड़ती है, ताकि जब फलित करना हो तो ये पता लग जाए कि इस समय बालक की कौन सी दशा है और इसमें अंतरदशा किसकी चल रही है, ताकि फलित जो है वो शुद्ध किया जा सके, फलित में किसी प्रकार से भी गलती ना हो। तो देखिए मैं सूर्य की दशा में ग्रहों की अंतर्दशा का एक उदाहरण आपको तालिका के द्वारा मैंने लिया है, जो मैं आपके सामने यहाँ पे रख रही हूँ। जो पूर्व जो है हमने उसको सिद्ध भी किया है गणित के द्वारा। तो सूर्य की दशा में सूर्य की जो अंतर्दशा है वो रहेगी तीन मास अठारह दिन, और उसके बाद देखिए चंद्रमा की जो दशा है चंद्र की, वो छह मास तक रहेगी, अगले छह मास। अब ये हम कैलकुलेशन या गणना करते जाएंगे कि इस सन में जन्म है और इस सन में इतने से लेकर इतने सूर्य की दशा है, तो इसमें कितने समय हमें सूर्य का भोग भोगना है, और फिर चंद्रमा, फिर उसके आगे छह महीने चंद्रमा की रहेगी उस दशा में।
चंद्रमा की अंतरदशा रहेगी। उसी तरह फिर चार महीने और छह दिन मंगल की दशा रहेगी, फिर दस महीने और चौबीस दिन राहु की और नौ महीने अठारह दिन गुरु की, और फिर हमारे जो है ग्यारह मास बारह दिन जो है वो शनि की रहेगी, और फिर दस मास छः दिन बुध की, और फिर चार मास छः दिन केतु की, और फिर एक वर्ष तक शुक्र की दशा रहेगी, अंतरदशा रहेगी। तो यहाँ पे देखिए दशा और अंतरदशा, इन दोनों के जो महत्व है उसको जो है जानकर ही, उनकी गणना करके ही हम सही रूप से फलित कर सकेंगे, नहीं तो हम किसी को भी सही नहीं बता सकेंगे कि आपके जीवन के कौन से वर्ष, कौन से महीने जो है वो शुभ हैं। देखिए यहाँ मैं ये बताना चाहूंगी कि ज्योतिष शास्त्र किसी के भी कर्म के फल को बदल नहीं सकता है। ये तथ्य जो है ये सत्य है कि ज्योतिष शास्त्र किसी के जो है ग्रहों की गति को या उसके जीवन में जो प्राप्त होने वाला फल है उसको बदल दे, ऐसा नहीं है। परंतु ज्योतिष शास्त्र, क्योंकि देखिए ये तो कहा भी गया है कि जो मनुष्य के मस्तक पर ब्रह्मा ने एक बार लिख दिया है उसको वो स्वयं भी नहीं मिटा सकते हैं। तो ज्योतिष शास्त्र का प्रयोजन क्या है ये हमें बड़े ध्यान से समझना पड़ेगा आज के संदर्भ में, क्योंकि बहुत लोगों के यही प्रश्न होते हैं कि ज्योतिष जो है वो उसको फिर पढ़ने का क्या लाभ है, जानने का क्या लाभ है, यदि ज्योतिष हमारे जो जीवन के जो अशुभ समय है उसी में हमारे हम दूर नहीं कर पाता। तो देखिए मैं आपको यहाँ पे, मैंने पूर्व में भी आपसे बात की थी, अभी भी मैं ये बताना चाहूंगी कि जो आ, हमें सुख या दुख हैं ये हमारे मन के गुण हैं, मन के धर्म हैं। सुख दुख प्राप्ति साधन मना, मन ही है जो हमें सुख और दुख की प्राप्ति करवाता है। तो यदि हमारी मानसिक स्थिति सही नहीं होती है, मानस मन में किसी प्रकार से भी तनाव होता है, मन हमारा अगर शांत नहीं है, तो क्या होता है कि जो हमें छोटा सा भी यदि कोई बात कह देता है चुभने वाली, या कोई छोटा सा भी हमारे ऊपर कष्ट आता है तो वो हमें बहुत अधिक लगता है। और कई ऐसे उदाहरण देखे हैं कि वो उस कष्ट को, उस दुख को, उस घड़ी को और सहन नहीं करते हैं और बहुत बड़े-बड़े अपने जीवन के साथ ऐसी दुर्घटनाएं कर बैठते हैं जिससे कि वो बहुत बड़ी हानि जो है वो उस मनुष्य को प्राप्त होती है। तो ये ज्योतिष का काम है। देखिए ज्योतिष मनोविज्ञान का काम करता है। मनोविज्ञान में क्या किया जाता है कि मानसिक जो हमारे तनाव हैं उसको दूर किया जा सके, उसके लिए जो है वो काउंसलिंग सेशन और इस प्रकार से उनसे बात की जाती है, बातचीत की जाती है। तो ये ज्योतिष का काम भी मनोवैज्ञानिक रूप में हमें जो है वो स्थिर करना है, हमारे मन को स्थिर करना है। और ये भी एक प्रश्न है कि किस तरह से मन ज्योतिष स्थिर करता है। तो देखिए, मैं अगर हमें ये प्रा-, प्राप्त हो जाता है, ये हमें फलित प्राप्त हो जाता है बिल्कुल सही कि मेरे जीवन में इस समय ये वाला समय अच्छा नहीं जाएगा, तो मैं मानसिक रूप से मैं स्ट्रांग, मैं मजबूत हो जाऊंगी कि हाँ मुझे पता है कि इस समय मुझे धैर्य से काम लेना है। और उस समय जो अगर मेरे मन में ये भावना आ जाती है तो मैं उस जो काल है, जो हमारा अशुभ काल है, उसको बड़ी ही शांतिपूर्वक जो है वो काल जो है वो बीत जाएगा। क्योंकि सुख दुख तो जीवन का भाग है, सुख दुख तो जीवन में आएंगे ही। तो मैं ये मैं, मेरा ही मत है, मैं खुद स्वयं ही मानती हूँ कि जो ज्योतिष शास्त्र है ये मनोविज्ञान का बहुत बड़ा जो है वो शास्त्र है, क्योंकि इसमें मनुष्य को मानसिक रूप में जो है जो स्ट्रांग किया जाता है, मजबूत किया जाता है कि आने वाली हर परिस्थिति में सुख में वो और दुख में वो समान रूप से रहे। क्योंकि यही गीता का उपदेश है कि जो मनुष्य सुख और दुख में समान रहता है, सुख में बहुत सुखी नहीं होता, दुख में दुखी नहीं होता, वही व्यक्ति जो है उसी की बुद्धि उसी स्थिर होती है और वही मनुष्य जीवन में सफलता को प्राप्त करता है। तो इसलिए हम कहेंगे कि ज्योतिष शास्त्र जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि हमें सही रूप से फलित प्राप्त हो जाए तो हम बहुत सारे ऐसे जो कष्ट हैं उनसे अपने आप को किस तरह से निकालना है ये जान पाएंगे। तो और यही बात, और यहाँ अंतर्दशा का सबसे बड़ा प्रयोजन ये है कि हम डर जाते हैं कि अरे अशुभ ग्रह की दशा चल रही है, अब तो हमारे जीवन में कभी सुख नहीं आएगा। तो अंतर्दशा के द्वारा हमें पता चलता है कि नहीं, इस काल में भी ऐसे ग्रहों का कुछ समय है जिसमें कि हमें शुभ फल प्राप्त होगा। तो इस प्रकार से हमारी जो शक्ति है, हमारे मानसिक जो संतुलन है, मानसिक शक्ति को बढ़ाने का काम करता है ज्योतिष शास्त्र। तो मैंने आपके सामने अंतर्दशा के विषय में बताया। अब देखिए, और भी अधिक अगर सूक्ष्म हमें ये जानना है कि इस अंतर्दशा में, मान लीजिए अंतर्दशा अशुभ ग्रह की है, दशा भी अशुभ ग्रह की हो गई और उतना काल जो है वो मैं आपको इसी तालिका में बताती हूँ कि यहाँ पे देखिए शनि है, तो शनि की सूर्य की दशा है, सूर्य भी अशुभ ग्रह है। उसके बाद अंतर्दशा जो है वो जिस समय शनि की आती है तो वो 11 महीने 12 दिन रहती है। तो अशुभ ग्रह की दशा और अशुभ ग्रह की अंतरदशा, तो इसका मतलब है कि ये जो है पूरे ग्यारह महीने बारह दिन जो है मनुष्य जो है बहुत ही उसके जीवन में जो है अशुभ फल लाने वाले हैं। तो इसके लिए भी सूक्ष्म पूरे ग्यारह महीने हम कहें कि ग्यारह मास बारह दिन, ये भी एक एक साल का काल बहुत बड़ा होता है, इतना कष्ट मनुष्य जो है उसको सहना पड़े ऐसा नहीं होता। इसमें भी और सूक्ष्म इन ग्यारह महीने बारह दिन में भी उसको अन्य ग्रहों की दशा जो है प्राप्त होती है, सभी ग्रहों की, और वो भी थोड़ा थोड़ा काल बीच में ऐसा आता है जिसमें कि वो अशुभ ग्रह की अंतर्दशा होने पर भी उसको शुभ फल प्राप्त होता है। तो वो भी प्रत्यंतर दशा को भी जानना बहुत अधिक आवश्यक है। और प्रत्यंतर दशा का साधन किस प्रकार से किया जाता है, ये होरा शास्त्र में इस श्लोक के द्वारा आपके सामने प्रस्तुत किया जा रहा है। तो क्या है, स्वांतर दशाब्द वृंदम च हन्यात् स्वाब्द स्वाब्दैर ग्रहस्य च विंशोत्तर शतेनाप्तम घस्त्राह शेषम घट्यादिकम। अब क्या है कि हमें प्रत्यंतर दशा किस प्रकार से प्राप्त होनी है। तो यहाँ पे देखिए क्या है कि ग्रह की जो अंतर्दशा का मान है, स्व अंतर्दशा अब्द वृंदम, जो एक ग्रह है जिसकी हम प्रत्यंतर दशा निकाल रहे हैं, उस ग्रह की अंतर्दशा का मान क्या है। अभी मैंने आपको बताया जैसे सूर्य में सूर्य की अंतर्दशा क्या है, वो हमारे पास होना चाहिए। तो वो उस ग्रह की अंतर्दशा के मान को जिस ग्रह की प्रत्यंतर दशा हमें जाननी है उससे गुणा कर दीजिए, उस ग्रह की दशा से जितने वर्ष की है उससे गुणा कर देंगे तो जो लब्धि हमें प्राप्त होगी उसको 120, क्योंकि आयु के वर्ष हैं, विंश विंशोत्तर शतेन आप्तम घस्राह, तो 120 जो है उससे जब हम भाग कर देते हैं तो हमें वो उस की प्रत्यंतर दशा प्राप्त हो जाती है। तो देखिए मैं आपको उदाहरण से और भी इसको स्पष्ट करना चाहूंगी कि जैसे हमारे पास उदाहरण है कि हमारी सूर्य की दशा चल रही है और सूर्य में सूर्य की अंतर्दशा है और हमें इस अंतर्दशा में, सूर्य की अंतर्दशा में हमें प्रत्यंतर दशा प्राप्त करनी है कि किस ग्रह की कितनी प्रत्यंतर दशा है। क्यों? क्योंकि सूर्य की जो अंतर्दशा है वो तीन मास अठारह दिन है और इन तीन मास अठारह दिनों में अन्य जो ग्रह हैं उन सभी ग्रहों की दशा आएगी।
तो वो कितनी कितनी मिलेगी, कितना कितना प्राप्त होगा, तीन महीने अठारह दिन में किस ग्रह को कितना समय प्राप्त होगा, इसको हम प्रत्यंतर दशा कहते हैं। तो इसका आनयन की विधि अभी मैंने जैसे आपके सामने श्लोक के द्वारा बताया, तो उसी को हम इस उदाहरण में घटित करते हैं कि देखिए क्या करना है हमें, जिस ग्रह की दशा हमें ज्ञात करनी है उसकी अंतर्दशा, जिस ग्रह की दशा में हमें प्रत्यंतर दशा प्राप्त करनी है उस ग्रह की जो अंतर्दशा है उसको तो गुणा करना है उस ग्रह की दशा के साथ जिसकी प्रत्यंतर दशा निकालनी है। ये थोड़ा सा इसको हम और स्पष्ट रूप से समझेंगे, प्रत्यंतर दशा किसी ग्रह की किस प्रकार से निकालते हैं। हमने सूर्य की दशा निकाली, हमने सूर्य की अंतर्दशा, सूर्य में सूर्य की अंतर्दशा प्राप्त की। अब हमने सूर्य की अंतर्दशा में अन्य ग्रहों की अंतर्दशा निकालनी है। तो जब अंतर्दशा सूर्य जिसकी अंतर्दशा चल रही है उसी की प्रत्यंतर दशा हमें प्राप्त होगी। ये तो नियम है कि जिस ग्रह की दशा है उसी ग्रह की अंतर्दशा आरंभ होगी, जिस ग्रह की अंतर्दशा है उसी ग्रह की अंतर्दशा से हम आरंभ करेंगे। तो यहाँ फिर सूर्य की दशा में, सूर्य की अंतर्दशा में ग्रहों की प्रत्यंतर दशा कैसे निकालते हैं, उसके लिए हमें क्या करना है कि जो सूर्य की अंतर्दशा है, सूर्य की दशा में निकालना है ना, तो हमें उस सूर्य की ही अंतर्दशा जो है अठारह मास जो है तीन मास अठारह दिन, उसको क्या करेंगे, जिस ग्रह की अंतर्दशा निकालनी है उसके साथ गुणा करेंगे। मतलब सूर्य में मैंने कहा पहली अंतर प्रत्यंतर दशा सूर्य की ही होगी, तो सूर्य के कितने दशा के वर्ष होते हैं, छह। तो सूर्य की अंतर्दशा में सूर्य की प्रत्यंतर दशा यदि निकालनी है तो हमें अंतर्दशा में छह से गुणा करना है। छह से गुणा करने पर जो हमें प्राप्त हुआ एक मास, एक वर्ष और नौ मास अठारह दिन, ये हमें प्राप्त हुआ। अब इसको एक वर्ष नौ मास अठारह दिन को 120 से जब हम भाग देते हैं तो हमें क्या प्राप्त हुआ, पांच दिन और चौबीस घटी। तो देखिए पांच दिन चौबीस घटी, तो यहाँ पे हमें ये प्राप्त हुआ है क्या, सूर्य की दशा में, सूर्य की अंतर्दशा में सूर्य की प्रत्यंतर दशा, अर्थात सूर्य अशुभ ग्रह है, अशुभ ग्रह में अंतर्दशा भी अशुभ ग्रह सूर्य की चली, और उस अंतर्दशा सूर्य की अंतर्दशा में जो पांच दिन चौबीस घटी हैं, ये बहुत ही जो है वो अशुभता देने वाले हैं। तो इसलिए आरंभ के पांच दिन है, जब अंतर्दशा आरंभ हुई उसके आरंभ के पांच दिन सूर्य की प्रत्यंतर दशा है, पांच दिन चौबीस घंटे। तो ये जो हमें देखना पड़ेगा कि ये काल ऐसा होगा जो कि अशुभ फल प्रदान करेगा। परंतु मैंने पहले भी बताया कि कुंडली से इसको मिलान आवश्यक होता है कि कुंडली में ये ग्रह कहाँ बैठा है और अशुभ होते हुए भी कितनी अशुभता देगा। तो इसी तरह से अब देखिए अन्य ग्रहों की भी प्रत्यंतर दशा हम प्राप्त करेंगे। सूर्य की दशा में, सूर्य की अंतर्दशा में अन्य ग्रहों की हम प्रत्यंतर दशा निकाल रहे हैं। तो अब चंद्रमा की प्रत्यंतर दशा निकालनी है, तो हमने सूर्य की दशा में सूर्य की ही प्रत्यंतर अंतर्दशा लेनी है। ये ध्यान रखिएगा कि सूर्य की ही अंतर्दशा में हम अन्य ग्रहों की प्रत्यंतर दशा निकाल रहे हैं। तो सूर्य की अंतर्दशा है तीन मास अठारह दिन और चंद्रमा की हमने प्रत्यंतर दशा निकालनी है, तो हमें चंद्रमा के वर्ष दस उससे गुणा करेंगे और गुणा करने के बाद हमें प्राप्त होगा तीस मास और एक सौ अस्सी दिन, और इसको दिनों में परिवर्तित करेंगे तो एक हजार अस्सी दिन आएगा। और इसका फिर एक सौ बीस से जब हम भाग करते हैं तो ये नौ दिन प्राप्त होता है। तो हमें सूर्य की दशा में सूर्य की यदि अंतर्दशा है तो उसमें चंद्रमा की प्रत्यंतर दशा कितने दिन तक रहेगी, वो हमारे सामने है नौ दिन तक। तो इसी प्रकार से हम देखिए मंगल की प्रत्यंतर दशा आपके सामने करके दिखाई है, तीन मास अठारह दिन, सात से गुणा किया दशा वर्षों से मंगल के तो इक्कीस मास और एक सौ छब्बीस दिन, और इसे मिलाया तो सात सौ छप्पन दिन, एक सौ बीस से भाग दिया तो छह दिन अठारह जो है घटी। ये हमें प्राप्त हुआ आ, मंगल का, मंगल की प्रत्यंतर दशा। राहु की प्रत्यंतर दशा है तो इसको भी इसी प्रकार से राहु अठारह जो है उससे भाग देने से, गुणा करने से, भाग देने से जो हमें प्राप्त हुआ वो है छह दिन और अठारह घटी। तो ये जो है इसी प्रकार से अन्य ग्रहों की जो प्रत्यंतर दशा जो है वो हमें प्राप्त करनी है। तो ये तो केवल मात्र हमने सूर्य की महादशा में सूर्य की यदि अंतर्दशा है तो उसमें अन्य ग्रहों की प्रत्यंतर दशा जो है वो कितनी होगी। तो इसकी तो तालिका मैं अभी आपके सामने ये स्पष्ट कर रही हूँ, जैसे हमें किस दशा, किसकी प्रत्यंतर दशा कितनी प्राप्त होगी। तो यहाँ पे हमें प्राप्त होगी सूर्य की प्रत्यंतर दशा पांच दिन चौबीस घटी जो मैंने आपके सामने गणना की, और चंद्रमा की जो है नौ दिन नौ दिन प्राप्त होगी, मंगल की छह दिन अठारह घटी, उसके बाद राहु की सोलह दिन और बारह घटी, गुरु की चौदह दिन चौबीस घटी, और शनि की सत्रह दिन छह घटी, और केतु की छह दिन अठारह घटी और शुक्र की जो है अठारह दिन, ये प्रत्यंतर दशा चलेगी। तो देखिए यहाँ पर हमने जो गणना की है वो एक छोटा सा पार्ट है। बहुत सारी जो सभी ग्रहों की महादशा में सभी ग्रहों की अंतर्दशा और फिर सभी ग्रहों की प्रत्यंतर दशा जो है उसकी गणना करनी होती है। अगर सूर्य के तो इस प्रकार करेंगे, यदि किसी बालक के जन्म के समय उसको चंद्रमा की दशा प्राप्त हो रही है तो फिर चंद्रमा की दशा जो है उसका हमें भोग्य निकालना है और उसके बाद उस निकालने के बाद फिर हम चंद्रमा की दशा में अन्य ग्रहों की अंतर्दशा निकालेंगे और उसके बाद फिर प्रत्येक ग्रह की प्रत्यंतर दशा किस प्रकार से निकलेगी ये हमें इसी प्रकार से स्पष्ट करना है। तो ये आपके सामने मैंने दशा में महादशा जो प्रमुख है और विंशोत्तरी महादशा, और विंशोत्तरी महादशा में ग्रहों की अंतर्दशा किस प्रकार से प्राप्त की जाती है और अंतर्दशा में प्रत्यंतर दशा को किस प्रकार से प्राप्त किया जाता है, ये आपको मैंने एक उदाहरण और एक तालिका के द्वारा स्पष्ट किया है। परंतु इसको जब हम जन्म पत्रिका बनाते हैं तो आगे जो है अंतर्दशाएं प्रत्यंतर दशाएं किन किन ग्रहों की किस प्रकार से होती हैं उनको हम तालिका के द्वारा जो है पूरा हमें हम स्पष्ट करते हैं। तभी बालक के जीवन में कब अशुभ घटना होने वाली है, कब अशुभ घटना है, ये सब जो है इसका हम ज्ञान प्राप्त करते हैं। और फिर किस भाव जो है, किस भाव में किस ग्रह के साथ हमारी जन्मपत्रिका में वो ग्रह है, उसको देखते हुए हम महादशा के आधार पर जीवन में सुख और दुख की प्राप्ति का फलित करने में सफल होते हैं। तो इसलिए ये महादशा का जो है मनुष्य के जीवन में सुख दुख के फलित करने में बहुत बड़ा जो है महत्व होता है, इसके बिना फलित हो ही नहीं सकता। इसीलिए जो है लघु पराशरी में दशाओं पर बहुत अधिक महत्व उसमें दिया गया, मानसागरी में भी दशाओं के विषय में विस्तृत वर्णन किया गया है। तो एक बात और मैं कहूंगी कि यहाँ पे हमने विंशोत्तरी दशा को लिया है और वैसे बयालीस प्रकार की दशाएं हैं जिनको कि पराशर मुनि ने अपने होरा शास्त्र में दिया है, परंतु क्योंकि वो संभव नहीं होता किससे हम करें, तो जो उन्होंने कहा कि ये तीन जो है प्रमुख जो है दशाएं हैं जिनके द्वारा जब हम गणना करते हैं तो वो जो है सही फल प्राप्त होता है। तो वो विंशोत्तरी मैंने आपके सामने प्रस्तुत किया। उसके बाद अष्टोत्तरी दशा और योगिनी दशा, ये प्रमुख दशाएं हैं। इनका आनयन किस प्रकार से होता है ये मैं आपके सामने अगले व्याख्यान में प्रस्तुत करूंगी। तब तक के लिए सभी को मेरा नमस्कार, सभी को धन्यवाद।